नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रजत अग्रवाल है। दोस्तों, यहाँ पर हमने पिछली वीडियो के अंदर होम टैब के अंदर पैराग्राफ के अंदर हमने बॉर्डर के बारे में समझा था और ड्रॉ टेबल के बारे में समझा था। आज हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है BORDER AND SHADING. इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, बॉर्डर, पेज बॉर्डर और शेडिंग। तो आज इस वीडियो में हम बॉर्डर के बारे में डिटेल से समझेंगे। तो आइए हम इसे शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जब आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं किसी पैराग्राफ में या पूरे पैराग्राफ, जितने भी आपने पैराग्राफ हैं सब में आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको इसे सिलेक्ट करना पड़ेगा जहाँ पर भी आप बॉर्डर चाहते हैं। मान लीजिए मैं सभी पे चाहता हूँ तो मैंने सबको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिलती है पांच तरह की, डिफरेंट डिफरेंट तरह की। तो हम एक एक करके सबको समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझेंगे बॉक्स को, राइट। तो बॉक्स के अंदर क्या है कि आप जैसे ही बॉक्स पे क्लिक करेंगे, प्रीव्यू के अंदर आपको ये शो करेगा, ये इस तरीके से शो होगा। तो बॉक्स के अंदर क्या है, पूरे पैराग्राफ जितना भी आपने सिलेक्ट किए हैं सबके बाहर में बॉक्स की तरह एक बॉर्डर इनपुट हो जाएगा। तो सबसे पहला हमें यहाँ पर मिलता है स्टाइल का ऑप्शन। देखिए स्टाइल के अंदर क्या है, आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह के स्टाइल्स इनपुट मिल जाएंगे। आप कोई भी स्टाइल इनपुट ले सकते हैं। मान लीजिए मैं ये वाला स्टाइल इनपुट करता हूँ। अब देखिए ये वाला स्टाइल मैंने इनपुट किया। अब इनपुट करने के बाद आपको प्रीव्यू में दिखाएगा ये अच्छी तरह से कि भाई ये आपने सिलेक्ट किया है। स्टाइल सिलेक्ट करने के बाद आप इसमें कलर भी इनपुट कर सकते हैं। तो कलर के लिए आपको क्या करना है, इस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट तरह के कलर मिल जाएंगे। आप मान लीजिए ब्लू कलर लेते हैं हम, तो यहाँ पर मैंने ब्लू कलर इनपुट कर लिया है। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन मिलता है विड्थ का। विड्थ का क्या मतलब होता है, चौड़ाई। बॉर्डर की अगर आप चौड़ाई को ज़्यादा करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, तो वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट तरह के पॉइंट्स के हिसाब से मिल जाएंगे। बिल्कुल छोटा, छोटी चौड़ाई करनी है तो बिल्कुल one, one and half point पे कर दीजिए, और बहुत ज़्यादा चाहिए तो सिक्स पॉइंट पे कीजिए। मान लीजिए मैं सिक्स पॉइंट पे करता हूँ तो देखिए प्रीव्यू पे देखिए कितना बड़ा, कितना चौड़ाई कर दी बॉर्डर की, लेकिन इतना अच्छा नहीं लग रहा तो हम मीडियम कर लेते हैं, इतना ठीक है। तो यहाँ पर ये करने के बाद, विड्थ को करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अप्लाई टू का ऑप्शन आपको यहाँ मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला है टेक्स्ट और दूसरा है पैराग्राफ। तो अभी तो हमें पैराग्राफ पे बॉर्डर लगाना है तो हम यहाँ पर पैराग्राफ पे क्लिक कर देंगे। टेक्स्ट का मैं अभी आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने पैराग्राफ पे क्लिक कर दिया और हम यहाँ पर ओके प्रेस करेंगे। देखिए जैसे ही हमने प्रेस किया तो यहाँ पर आपके आउटसाइड में एक बॉर्डर लग गया है, वो जो कलर आपने चाहा था वही कलर आपको मिला है। अब आप इसे सिलेक्ट कर लीजिए सारे इस डॉक्यूमेंट को, और सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन मिलता है अप्लाई टू पैराग्राफ का तो हमने समझ लिया। अब बात आती है टेक्स्ट की। अब टेक्स्ट के अंदर क्या है, देखिए जब आप टेक्स्ट पे कर देंगे तो पैराग्राफ के अंदर जितनी भी लाइंस है उन सभी लाइंस के बाहर एक बॉर्डर इनपुट हो जाएगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप टेक्स्ट पे करेंगे, आपने टेक्स्ट पे कर दिया और आप ओके प्रेस कर दीजिए। देखिए देखिए देखिए, जैसे ही आपने ये चीज़ की, आपने क्या हुआ कि हर एक लाइन बॉर्डर के अंदर आ गई है बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आपने एक बॉर्डर इनपुट कर दिया, लेकिन आप यहाँ देख पा रहे हैं कि बॉर्डर के बिल्कुल ही एक साथ में ही, मतलब बॉर्डर जैसे ही स्टार्ट होता है वहीं से आपका जो डाटा है वो स्टार्ट हो गया और ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा अब आपको। अब अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को एडजस्ट करना चाहते हैं, भी बॉर्डर थोड़ा काफ़ी दूर रहे और जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो सेंट्रलाइज्ड हो जाए, बढ़िया लगे देखने में, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप इसे पहले सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है अप्लाई टू के नीचे आपको ऑप्शन मिलता है ऑप्शन का, इस पर क्लिक कीजिए। देखिए क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्या मिलता है, border and shading option from text. अब टेक्स्ट का, फ्रॉम टेक्स्ट का मतलब है कि टेक्स्ट से बॉर्डर की कितनी दूरी रखनी है। तो यहाँ पर टॉप में का मतलब है कि टॉप में कितनी दूरी रखनी है, उसके पॉइंट्स दिए हुए हैं। तो यहाँ पर आपको इसके पॉइंट्स इंक्रीज़ करने हैं। अब जैसे जैसे मैं पॉइंट्स इंक्रीज़ करूँगा, हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो बॉर्डर से दूर होता रहेगा। और उसको देखने के लिए आप प्रीव्यू के अंदर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा प्रीव्यू को, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ मैं इसके पॉइंट्स को इंक्रीज़ करता हूँ, देखिए हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो ऑटोमेटिकली नीचे हो रहा है। इसी तरीके से बॉटम, बॉटम यानी कि बिल्कुल नीचे से, तो यहाँ पर इसके भी पॉइंट्स मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। मान लीजिए मैंने 12 कर दिए। लेफ्ट साइड से भी करना चाहते हैं तो लेफ्ट साइड से कर देते हैं, मान लीजिए मैं इसे 10 कर देता हूँ और राइट से भी मैं इसे 10 कर देता हूँ। और यहाँ मैं इसे ओके प्रेस करता हूँ और यहाँ पर भी मैं इसे ओके प्रेस करता हूँ। देखिए देखिए पहले क्या था कि हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो बिल्कुल बॉर्डर के साथ चिपका हुआ था, लेकिन अब यहाँ पर एक स्पेस आ गया है। इसी तरीके से लेफ्ट साइड में भी स्पेसिंग आ गई, राइट साइड से भी स्पेसिंग आ गई और बॉटम साइड में भी आ गई। तो ये अब क्या है, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है पहले के मुकाबले। अब मैं आपको अंडू करके दिखाता हूँ। देखिए पहले इस तरीके से लग रहा था, देखिए, और अब ऐसे लग रहा है, देखिए कितना फ़र्क है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन की मदद से यहाँ पर आप अपने टेक्स्ट को भी एडजस्ट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब यहाँ पर अगला हमारे पास ऑप्शन आता है शेडो का। तो यहाँ पर शेडो वाले पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो शेडो में क्या होगा, स्टाइल मैंने आपको पहले ही समझा दिया, कलर मैंने आपको समझा दिया, विड्थ समझा दिया और अप्लाई टू भी समझा दिया। अब मेरे को सिर्फ ये बताना है शेडो में होगा क्या, राइट। तो शेडो पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जो आप बॉर्डर लगाएंगे उस बॉर्डर की शेडो आपको दिखेगी। तो यहाँ पर मैंने प्रीव्यू में देख पा रहे हैं, इस तरीके से आपको शो होगा। तो आइए इस पर ओके करते हैं। देखिए आप देख पा रहे हैं बॉर्डर लगा हुआ है और इसके बैक साइड में एक शेडो इनपुट हो गया है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है अगर आप इसे लगाना चाहते हैं। अगला जो ऑप्शन आता है वो आता है थ्री डी का। अब मैं आपको हर एक का नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने पहले में ये बता दिया है, राइट।
अब थ्री डी इफेक्ट में क्या है, देखिए थ्री डी और बॉक्स के अंदर कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। थ्री डी के अंदर आपको कोई हाई फाई थ्री डी नहीं मिलेगा, नॉर्मल थ्री डी है। मैं आपको समझाता हूँ क्या डिफरेंस है। अब ध्यान से देखिएगा, जब आप बॉक्स पे क्लिक करते हैं तो आप प्रीव्यू पे देखिए ध्यान से, तो जो थिन लाइन थी वो हमारी अंदर की तरफ है और जो थिक लाइंस है, जो थिक बॉर्डर है वो हमारा बाहर की तरफ है। लेकिन जैसे ही आप थ्री डी पे क्लिक करेंगे, आइए थ्री डी पे क्लिक करते हैं, देखिए थ्री डी पे जैसे ही क्लिक किया क्या हुआ, बिल्कुल ही उल्टा हो गया। थ्री डी करते वक्त क्या हुआ कि जो हमारी थिक बॉर्डर थी वो हमारी अंदर की तरफ चली गई और जो हमारी थिन बॉर्डर थी वो हमारी बाहर की तरफ हो गई। तो नॉर्मल थ्री डी आपको यहाँ शो हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे क्लिक किया और मैं यहाँ पर ओके प्रेस करता हूँ। देखिए आप देख पा रहे हैं जो, जो थिक लाइंस थी वो अंदर की तरफ आ गई और जो, जो हमारी जो थिन लाइन थी वो बाहर की तरफ आ गई। तो ये हमारा एक थ्री डी इफेक्ट है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि यहाँ पर हर एक जो स्टाइल है उस पर नहीं इनपुट होता है ये थ्री डी इफेक्ट, कई स्टाइल्स पे ये इनपुट होता है। अब बात यहाँ पर आ जाती है कस्टम की। अब देखिए यहाँ पर आपको प्रीव्यू पे एक ऑप्शन मिलते हैं ये चार, इस पर क्लिक करने के लिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे इसका मतलब है कि आप कस्टमाइज्ड कर रहे हो। कस्टमाइज़ का मतलब क्या है, अपनी मर्जी से आप अपना कोई बॉर्डर बनाना चाहते हो उसे हम कस्टम, कस्टम बोलते हैं, कस्टमाइज्ड करना। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक, अब देखिए मैं थ्री डी पे हूँ और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो होगा क्या, ये ऑटोमेटिकली कस्टम पे आ जाएगा। इस पर क्लिक करने का मतलब ये है कि यहाँ पे मैंने टॉप बॉर्डर हटा दिया है। अगर मैं मान लीजिए बॉटम बॉर्डर हटाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ऐसे क्लिक करने के बाद मैं ओके प्रेस करता हूँ तो देखिए सिर्फ साइड में ये बॉर्डर इनपुट होंगे, राइट। अब कस्टमाइज़ में बहुत ही अच्छी चीज़ यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आप कस्टमाइज़ डिफरेंट तरीके से कर सकते हैं। मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए आप टॉप बॉर्डर में कोई और ही स्टाइल इनपुट करना चाहते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर ये वाला स्टाइल इनपुट करता हूँ और इस पर मैं कलर इनपुट कर देता हूँ, मान लीजिए रेड। रेड इनपुट करने के बाद आपको क्या करना है, बॉर्डर को वापस लेके आना है। तो मैं इस बॉर्डर को वापस लेके आता हूँ। देखिए आप देख पा रहे हैं प्रीव्यू में कि यहाँ पर तो ब्लू कलर का बॉर्डर है, यहाँ पर रेड कलर का है। अब एक और अपने बॉर्डर चेंज करते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर ये बॉर्डर लेता हूँ, कलर मैं ले लेता हूँ येलो, और यहाँ पर मैं जो बॉर्डर मैंने हटाया था उस पर क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये आ गया है और यहाँ पर मैं इसे ओके प्रेस करता हूँ। देखिए आप देख पा रहे हैं, इसका मतलब होता है कि कस्टमाइज्ड करना, मतलब आप अपनी मर्जी से बॉर्डर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपनी मर्जी से बॉर्डर को बना सकते हैं बिल्कुल आसानी। अब देखिए यहाँ पर हमने ये सारे ऑप्शन कर लिए। अब आप, आप इस बॉर्डर को हटाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मैंने आपको यहाँ पर सारे बता दिए, बॉक्स, शैडो, थ्री custom। अब इसके बाद अगर आप बॉर्डर चाहते ही नहीं है कि भाई बॉर्डर लगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नन पे क्लिक करना है। नन का मतलब कि कोई भी बॉर्डर ना लगे। नन पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आपने ओके प्रेस करना है। आइए करते हैं। देखिए जैसे ही मैंने ओके प्रेस किया तो यहाँ से हमारा जो बॉर्डर है वो हट गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर आपने बॉर्डर का ऑप्शन सारा सीख लिया है। यहाँ पर आपने बॉर्डर के अंदर सारा कुछ सीख लिया है। जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन वाला ऑप्शन है ये हम आगे आपको डिटेल में समझाएंगे। तो आज हमने बॉर्डर कर लिया है, अब अगला हम करेंगे पेज बॉर्डर। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you very much.